राजस्थान में भी सरकार जा रही है, छत्तीसगढ़ में भी जा रही है।
तो भाई modi जी ने यहां पर राहुल गांधी का पूरी तरीके से moyemoye कर दिया है। तीन स्टेट्स में लैंडस्लाइड विक्ट्री के बाद इस टाइम पर मेरे को यह समझ नहीं आ रहा कि modi जी को चीचा पनौती बुलाऊं या फिर चीचा चुनौती बुलाऊं, क्योंकि भैया modi जी ने यहां पर रिवर्स ऊनो कार्ड खेला है। राहुल गांधी ने इनको पनौती बुलाया, लेकिन इन्होंने रिवर्स ऊनो खेल के राहुल गांधी के ऊपर ही पनौती लगा दी। अब कांग्रेस के पास सिर्फ ऐसे में एक ही रास्ता बचा है कि वो modi जी के पास जाएं और modi जी को बोले, modi जी modi जी आप इंडिया का नाम बदलना चाहते हो तो इंडिया का नाम चेंज करके Twitter रख दो, क्योंकि भाई Twitter ही तो ऐसी जगह है जहां पर कांग्रेस सारे पोस्ट जीतती है। क्या आप जानते हैं कि एक डूबते हुए जहाज में और कांग्रेस में क्या फर्क है? यह फर्क है कि डूबते हुए जहाज को भाई साहब बचाया जा सकता है, उसको रेस्क्यू किया जा सकता है। कांग्रेस के साथ तो इस टाइम वो भी नहीं किया जा सकता। कांग्रेस के फॉलोअर्स से कहना चाहूंगा, ज्यादा बुरा मत मानो, ज्यादा टची होने की जरूरत नहीं, क्योंकि यार एक दिन तो तुम्हारे को भी पता चलना चाहिए ना कि बीजेपी के लोगों के ऊपर और modi फॉलोअर्स के ऊपर क्या बीतती है मेरे रोज के वीडियोस देख देख के।
बात तो सही है।
तो भाई अब जीत का पूरा मंजर यहां पर सामने हो चुका है और जीत के बाद यहां पर हमारे modi जी अपना प्राइवेट welcome कैसे ना कराएं, तो प्राइवेट welcome की शुरुआत भी कल शाम को करी गई। अपने स्क्रीन पर देखिए, बीजेपी के ऑफिस में हमारे चुनौती चीचा ने अपना प्राइवेट welcome कराया, क्योंकि किसी और ने तो किया नहीं, क्योंकि भाई ये सारे के सारे असेंबली इलेक्शंस थे, तो इसलिए यहां पर चुनौती चीचा ने सोचा कि अपनी पार्टी में जाता हूं और अपना welcome खुद ही करा लेता हूं। भाई कितने कूल है चुनौती चीचा। अब वैसे मेरे दिमाग में एक डाउट ये भी है कि ये modi जी की जीत है, शिवराज चौहान की जीत है या फिर उन रशियंस की जीत है। याद होगा आप लोगों को, अपनी स्क्रीन पर देखिए, रशियन लड़कियों ने जो बीजेपी के लिए प्रचार किया था। भैया मैं कंफ्यूज हूं कि आखिरकार ये इन तीनों में से किसकी जीत है। गोदी मीडिया के लोग भी अभी तक कंफ्यूज है, सोच रहे हैं किसको पैनल पे बुलाएं, बीजेपी के प्रवक्ताओं को बुलाएं या फिर रशियंस को बुलाएं। इसी के बीच में जरा भक्तों के बारे में बात करना चाहता हूं। भक्त काफी ज्यादा सोच रहे होंगे कि पौरुष आएगा, भैया इसको बर्नौल मोमेंट इसका हो चुका है, काफी सैड होगा, बैठ के यहां पर रो रहा होगा, लेकिन मेरी इस हंसती हुई शक्ल को देखकर भक्तों का ही मोह ये मोह ये हो चुका होगा। अब वैसे बीजेपी यहां पर जीत चुकी है, लेकिन भक्तों से कहना चाहूंगा कि अपना थोड़ा सा ध्यान रखो, क्योंकि यार एक न्यूज बहुत ज्यादा ट्रेंड कर रही है, गुजरात में जो है हार्ट अटैक के केसेस बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं। अपनी स्क्रीन पर देखो, गुजरात में छह माह में हार्ट अटैक से एक हजार लोगों की मौत हो चुकी है। मरने वालों में से अस्सी परसेंट ग्यारह से पच्चीस साल के हैं और ये गुजरात के एक मंत्री ने बताया। तो भक्तों जरा अपने दिल को संभाल के रखो, कहीं ऐसा ना हो कि modi जी की जीत के चक्कर में तुम्हारा moyemoye हो जाए। इसी के साथ आगे बढ़ना चाहूंगा। अब जब हार हो ही चुकी है तो हार के बाद भी तो कुछ होगा ना, तो अपनी स्क्रीन पर इसको देखिए। हारते ही नतीजों के बाद 6 दिसंबर को इंडिया गठबंधन की मीटिंग होगी। कांग्रेस ने इंडिया गठबंधन की एक मीटिंग के लिए कॉल किया है 6 दिसंबर को। इसको मीटिंग नहीं कहते हैं, इसको ग्रुप थेरेपी सेशन कहते हैं। यहां पर अपनी अपनी स्टोरी सुनाई जाएंगी। Rahul Gandhi will be the healer. एक तरफ से उद्धव ठाकरे बैठकर अपनी स्टोरी सुनाएंगे, दूसरी तरफ से अरविंद केजरीवाल अपनी स्टोरी सुनाएंगे। भाई इसको मीटिंग नहीं कहा जाता, इसको ग्रुप थेरेपी सेशन बोला जाता है, समझ जाओ कांग्रेस वालों। इसी के साथ एक और मजेदार चीज निकलकर सामने आई, एक और चीचा के बारे में आपको दिखाना चाहता हूं। यह है चीचा कमलनाथ। जी हां, इनका अपनी स्क्रीन पर देखिए। हार के बाद इन्होंने स्टेटमेंट दिया, जनता का फैसला हमें स्वीकार है। अबे चीचा, तुम्हारे पास कोई और ऑप्शन है क्या हार को स्वीकार करने के अलावा? मतलब तुम इसके अलावा करते भी क्या? सड़क पे उतर जाते, हार को ना मानते, जनता चार जूते और मारती तुम्हारे पिछवाड़े पे। वैसे कमलनाथ के स्टेटमेंट को देखकर सबसे पहला ख्याल मेरे दिमाग में यही आया कि ये कमलनाथ वमलनाथ कौन है यार। खैर इसी के साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और आज बताना चाहूंगा कि विंटर सेशन की भी शुरुआत हो चुकी है। फिर से एक बार सारे के सारे एमपीज इकट्ठे होकर बैठेंगे और एक बार फिर से देश के लिए कुछ भी नहीं करने वाले एज यूजुअल। लेकिन उससे पहले हुआ क्या, यहां पर बीजेपी वाले लोगों ने यहां हल्ला मचाना शुरू कर दिया कि तीसरी बार मोदी सरकार, तीसरी बार मोदी सरकार। और इसके बीच में मोदी जी बहुत ज्यादा अनकंफर्टेबल नजर आए। मतलब तीन स्टेट्स में लैंडस्लाइड विक्ट्री के बाद भी मोदी जी का कॉन्स्टिपेटेड चेहरा, मुझे समझ नहीं आ रहा भाई कौन सी चीज ऐसी है जो इनको खुश करा पाती है। लगता है अब सीधा इटली से मेलोनी चाची को ही बुलाना पड़ेगा इंडिया में। इसके साथ आगे बढ़ना चाहता हूं और कांग्रेस के समर्थकों को आगे जाके और ज्यादा झटके हम देंगे, लेकिन उससे पहले जरा देखते हैं कि ये जो पूरी लैंडस्लाइड विक्ट्री और कांग्रेस के मुंह पे तमाचा जो मम्मियां मारती है ना बचपन में खिंचा के ऐसा तमाचा जो साठ की उम्र तक याद रहता है, वो तमाचा जो पड़ा है कांग्रेस को, उसके बाद मीम्स क्या-क्या बन रहे हैं अपनी स्क्रीन पर देखिए। पहला मीम देखिए, ये राज से निकाला गया है, राज मूवी से। बीजेपी कह रही है कि मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी और राजस्थान के वोटर्स कह रहे हैं, इनफैक्ट मध्य प्रदेश के भी कह रहे हैं कि मैं बर्बाद होना चाहता हूं। भाई ये एपिक मीम है, ऑल टाइम फेवरेट है मेरा ये। उसके बाद एक और अपनी स्क्रीन पर देखिए, रिसेंटली जब इंडिया वर्ल्ड कप हार गई थी तो मोदी जी गए थे, विराट कोहली से मिले, रोहित शर्मा से मिले और ऐसा होता रहता है होता रहता है का उन्होंने रिपीट मोड में यहां पर उच्चारण भी करा। लेकिन उसके बाद मीम में भी यहां पर डाला गया है और रोहित शर्मा और विराट कोहली के मुंह पर कमलनाथ और अशोक गहलोत के फेसेस लगा दिए गए और मोदी जी कह रहे हैं होता रहता है, चलिए मैंने सोचा एक बार मिल लूं। भाई पूरी तरीके से moyemoye हो गया। वैसे मैं मोदी जी से कहना चाहता हूं कि मोदी जी अगर आप इतना ही जिताने की इंस्टेंट रखते थे तो यार वर्ल्ड कप जितवा देते ना, वो बहुत ज्यादा जरूरी था। इलेक्शन तो आते जाते रहते हैं हर दो तीन महीने में, यार वर्ल्ड कप जितवा देते ना। इसी साथ आगे बढ़ के एक और खबर आपको दिखाना चाहता हूं। पूरी बीजेपी की प्रचंड लहर थी, मतलब यहां पर देखा है हमने कि लैंडस्लाइड विक्ट्री तो हुई है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसके बीच में किसी का moyemoye नहीं हुआ है। बीजेपी के एक नेता, आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाना चाहता हूं, यह है नरोत्तम मिश्रा। विधानसभा चुनाव में एमपी के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा की हार हो चुकी है दतिया की सीट से।
इन्होंने स्टेटमेंट दिया था इलेक्शन के बीच में कि हमने तो दतिया में हेमा मालिनी को नचवा दिया, अब नाचो खुद जाके दतिया में। मतलब भाई सोचो, जिस मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी 160 सीटें ले आई, लैंडस्लाइड से भी भयंकर बंपर विक्ट्री यहां पर हो गई, नरोत्तम मिश्रा हार गया। और करो बेशरम रंग और देखो बिकनियों के कलर, हो गया ना moyemoye. इसके साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और आपको दिखाना चाहूंगा कि कांग्रेस के कुछ स्टूपिड और सिली नेता आखिरकार किस तरीके की दलीलें यहां पर पेश कर रहे हैं और एक डिवीजन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। This is serious, not a joke. अपनी स्क्रीन पर देखिए, the south north boundary line getting thicker and clearer. मतलब तेलंगाना में कांग्रेस जीत गई तो उसके बाद ये कहना शुरू कर दिया कि भाई साउथ और नॉर्थ की लाइन जो है वो क्लियर हो गई है। साथ में कांग्रेस के कई सपोर्टर्स ने यह भी कहना शुरू कर दिया कि नॉर्थ के लोग जो है कम्युनल हैं, साउथ के लोग जो है स्मार्ट हैं। अरे भैया, ये मतलब मूर्खपने पे भी बड़ा मूर्खपना है। और अगर आप सच में देश का हित चाहते हो या फिर अगर आप देश में सच्चाई के साथ हो तो आप ऐसी बात और ऐसी लाइन को कभी भी एक्नॉलेज नहीं करोगे। This is very stupid and silly. मतलब यहां पर कांग्रेस के लोग क्या कहना चाह रहे हैं कि साउथ के लोग स्मार्टर हैं और नॉर्थ के लोग बेवकूफ हैं। तो अच्छा भाई ठीक है, 2024 के इलेक्शन जो है नॉर्थ के लोगों के बिना ही जीत लेना फिर साउथ के लोगों से। और भाई साउथ के हो या नॉर्थ के, हम सब इंडिया के लोग हैं यार। यहां पर साउथ वर्सेस नॉर्थ क्यों क्रिएट किया जा रहा है? सिर्फ अपनी हार को छुपाने के लिए। खिसियानी बिल्ली खंबा ऐसे नोचेगी क्या? इसी के साथ आपको दिखाना चाहता हूं एक और खिसियानी बिल्ली, सॉरी कांग्रेस के नेता ये हैं जयराम रमेश। इन्होंने ट्वीट करके कहा कि भाई हार तो यहां पर गए, लेकिन छत्तीसगढ़ में हमारा जो हारने का मार्जिन है, हमारा वोट शेयर जो है वो सिर्फ चार परसेंट कम था। मध्य प्रदेश में आठ परसेंट कम था, जो कि एक्चुअली में बहुत बड़ी परसेंटेज होती है। राजस्थान में तो सिर्फ ये दो परसेंट ही कम था। इस तरीके की बातें कही गई। और नीचे देख लीजिए एक बार क्या लिखा गया है, ये देखने वाला है, जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया। हम्म, चुनाव से पहले क्या अखिलेश वखिलेश, साथ में और अपोजिशन के लीडर्स जो हैं उनको भी इधर उधर कर दिया गया था, अकेले चुनाव लड़ने चले थे और अब जब चुनाव में हार गए तो जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया। हम्म, वेरी स्मार्ट चीचा। एक बार मैं फिर से बोलना चाहता हूं कांग्रेस के लोगों से कि यार अरे एक बार फील तो करो कि modi भक्तों को रोज कैसी दर्द होती होगी मेरी वीडियो देखने के बाद। अब जहां पर जयराम रमेश जैसे बड़े लीडर ने भी ये बताया कि भाई वोटिंग परसेंटेज तो थोड़ा मोड़ा पीछे था और इसलिए हम लोग हार गए, रेस में अभी भी हम लोग हैं। वहीं पर जयराम रमेश और सारे के सारे ऐसे नेताओं को जो इस तरीके की दलील देकर अपने सपोर्टर्स को फिर से डैश बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको यह भी दिखाना चाहता हूं। मानक गुप्ता का ट्वीट है, इनफैक्ट आप इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर भी देख लेना, मैंने क्रॉस चेक किया है। कांग्रेस जो तेलंगाना में जीती है बीआरएस के वोट शेयर परसेंटेज से सिर्फ दो परसेंट से ही जीती है। मतलब जहां तुम जीते हो वहां तुम दो परसेंट को बहुत बड़ी विक्ट्री दिखा रहे हो, जहां तुम हारे हो वहां तुम आठ परसेंट को भी कुछ नहीं मान रहे हो। moyemoye भाई, इससे बेटर तो उदयनिधि है। अपने स्क्रीन पर देखिए, इन्होंने कहा है कि करुणानिधि का पोता हूं, माफी नहीं मांगूंगा, लेकिन इसी स्टेटमेंट के साथ इन्होंने यह भी बोला है कि मेरे स्टेटमेंट को बीजेपी ने तोड़ मरोड़ के पूरे इलेक्शन में यूज किया है और यह भी इस बात को जानते हैं कि उस स्टेटमेंट को यूज करके सनातन धर्म वाले कार्ड पे बीजेपी ने काफी अच्छा एडवांटेज लिया था। लेकिन नहीं, कांग्रेस के नेता अभी भी मानने को तैयार नहीं है, वो अभी भी moyemoye ही कर रहे हैं। ऐसे में कांग्रेस के सपोर्टर्स से यह भी कहना चाहूंगा कि भाई अपने नेताओं की बातों में आंख बंद करके नहीं आना चाहिए। अगर तुम आने लग गए तो तुम में और modi के भक्तों में फर्क क्या रह जाएगा फिर? जाते जाते बताना चाहता हूं मेरे हिसाब से कि आखिरकार बीजेपी क्यों यहां पर जीती और क्यों कांग्रेस की इतनी बुरी तरीके से यहां पर हार हुई। सबसे पहले बीजेपी की जीतने का और सबसे बड़ा रीजन था नरेंद्र modi का फेस। हर जगह पे नरेंद्र modi के फेस पे लड़ा जा रहा था और इससे कांग्रेस को यह सीखना चाहिए कि अभी भी modi के फेस की काट कांग्रेस के पास नहीं है। सोशल मीडिया पे कांग्रेस को अपने फॉलोअर्स को बेवकूफ बनाने से कुछ भी नहीं मिलने वाला है। उनको यहां पर थोड़ी सी एफर्ट डालना चाहिए और modi के फेस की एक काट निकालनी चाहिए। अब दूसरा रीजन था यहां पर modi जी के जीतने का अमित शाह। जी हां, कांग्रेस को भी एक अमित शाह जैसे बंदे की, या फिर विपक्ष को अगर मैं कहूं तो एक अमित शाह जैसे बंदे की नीड है जो सब चीजों को मैनेज कर पाए जिस टाइम पर उनका नेता चुनाव लड़ रहा हो, इलेक्शन की रैलियां कर रहा हो। यहां पर इलेक्शन की रैलियां तो बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन पीछे के मैनेजमेंट करने के लिए कोई भी फेस नहीं है यहां। तीसरा और एक्चुअली में सबसे बड़ा तो इसी को होना चाहिए रीजन था बीजेपी के जीतने का हिंदुत्व वाला कार्ड। इस टाइम पर हमारे चुनौती चीचा ये कह रहे हैं कि हमने बहुत ही सकारात्मक कैंपेन किया, विपक्ष को सीखना चाहिए कि वो नेगेटिविटी की राजनीति ना करे। लेकिन यही modi जी ने कैंपेन में एक बार यह भी बोला था मध्य प्रदेश में कि वोट का बटन ऐसा दबाओ जैसे उन लोगों को फांसी पे लटका रहे हो। ये बात तक भी चुनौती चीचा ने बोली थी। और अब यहां पर राजनीति के संदीप महेश्वरी बन के और मोटिवेशन पास कर रहे हैं इधर उधर। अब आपके हिसाब से modi के जीतने के और कांग्रेस के हारने के क्या रीजंस थे, नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। साथ में भक्तों से कहना चाहूंगा कि रोते रहो, कमेंट सेक्शन में जितना रोना है रोते रहो, लेकिन मेरे को यहां पर घंटा फर्क नहीं पड़ने वाला। बीजेपी जीते या कांग्रेस जीते, अपने को तो बस मौज ही लेनी है। अभी के इस वीडियो में इतना ही, मुलाकात करूंगा आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।